Premiere Pro की नेक्स्ट video में आपका स्वागत है। आज की इस video के अंदर हम जानेंगे कि वीडियो को एक्सपोर्ट कैसे करते हैं। तो मान लेते हैं कि आपने अपना प्रोजेक्ट कंप्लीट कर दिया है और अब आपको एक्सपोर्ट करना है। सबसे पहले आपको अपना इनपुट और आउटपुट पॉइंट को सेट करना पड़ेगा ताकि आपका पूरा सीक्वेंस या पूरी टाइमलाइन एक्सपोर्ट ना हो। अगर आपकी यहाँ पर भी कोई क्लिप रखी हुई है तो वो पूरी की पूरी एक्सपोर्ट ना हो, तो इनपुट और आउटपुट पॉइंट को सेट करना बहुत ज़रूरी होता है। तो इनपुट और आउटपुट पॉइंट को सेट करने के लिए आपको अपने प्ले हेड को, इस प्ले हेड को सबसे आगे लेकर के आना है और कीबोर्ड पर आई का बटन दबाना है। इसके बाद अपने इस प्ले हेड को लास्ट में लेकर के आना है जहां तक आपका प्रोजेक्ट है। उसके बाद आपको अपने कीबोर्ड पर ओ का बटन दबाना है। इतना करने के बाद चलिए अब वीडियो को एक्सपोर्ट करते हैं। इसके बाद आपको फाइल पर जाना है और यहाँ पर एक्सपोर्ट पर क्लिक करना है और फिर मीडिया पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपकी EXPORT Settings ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आपको जाना है फॉर्मेट पर और आपको चेक करना है कि H two six four select होना चाहिए। अगर H two six four select है तो आपकी वीडियो एम पी फोर में रेंडर होगी, जो कि दुनिया में सबसे कॉमन फॉर्मेट है। इसके बाद आपको जाना है प्रीसेट पर। अब यहाँ पर अगर आप चाहते हो आपकी वीडियो हाई क्वालिटी में रेंडर होनी चाहिए, एक्सपोर्ट होनी चाहिए, तो आप match source adaptive high bitrate पर क्लिक करिए। लेकिन अगर आप मीडियम चाहते हैं तो मीडियम पर क्लिक करिए। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपकी वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं होनी चाहिए साइज में, तो आप लो बिटरेट का इस्तेमाल करें। लेकिन अगर आप क्वालिटी चाहते हैं अपनी वीडियो में क्वालिटी होनी चाहिए तो हाई बिटरेट का इस्तेमाल करें। इसके बाद आप यहाँ पर आउटपुट नेम पर क्लिक करें और जहाँ पर भी आपको अपनी वीडियो को सेव करना है उस लोकेशन पर जाके अपने फाइल का नाम दे दें यहाँ पर और सेव पर क्लिक कर दें। इतना करने के बाद आपको नीचे देखना है यहाँ पर अगर आपके लिए साइज मैटर नहीं करता है, लेकिन आप चाहते हैं बहुत बढ़िया क्वालिटी में मेरी वीडियो रेंडर होनी चाहिए और रेंडर टाइम का आपको कोई फर्क नहीं पड़ता है, चाहे थोड़ा सा देर लग जाए, लेकिन क्वालिटी से कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहते आप, तो इस वाले चेक बॉक्स पर चेक कर दीजिए और अपनी वीडियो को एक्सपोर्ट कर दीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। ऐसी ही premiere pro से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट video में।